तो देखते देखते ही ये साल भी गुजर गया है, चंद दिन बचे इस साल के और इस साल में हमने बहुत कुछ पाया, बहुत चीज़ें खोई। Welcome back to the channel everyone, I hope you guys are doing good. So जब ये साल स्टार्ट हुआ था तो सबने कुछ ना कुछ प्लानिंग ज़रूर बनाई थी। मैंने भी बहुत सारी प्लानिंग बनाई थी, बट एक बड़ा प्रकोप आ गया, I mean to Covid आ गया, इसलिए हमारे सारे ड्रीम्स पे कहीं ना कहीं ताला लग गया। तो साल जब स्टार्ट हुआ था तो मैंने अपनी जर्नी स्टार्ट की। मैं सबसे पहले पुणे गया, पुणे में बहुत सारे अमेजिंग ब्लॉग्स बनाए, अपने पुराने सारे फ्रेंड्स से मिल रहा था और जे जे इस टाइम पे बहुत ज़्यादा सपोर्टिंग था उस टाइम पे, because जे जे साथ में ट्रैवल कर रहा था। उसके बाद हमने एक्सप्लोर किया पावना लेक और उसके बाद वापस आ गया। तो मैंने एक माइंड सेट बना के रखा था कि मैं इस चैनल को बहुत अच्छे से ग्रो करूँगा, बहुत सारे अमेजिंग प्लेस विजिट करूँगा। फिर आया हमारे यहाँ का हैप्पी स्ट्रीट, जिससे आप लोगों ने मुझे ज़्यादा जानना स्टार्ट कर दिया कि हाँ चलो nagpur का भी कोई यूट्यूबर है जो यूट्यूब में वीडियोस बना रहा है एज अ ब्लॉगर। Because उसके पहले जो चैनल था वो तो काफ़ी अच्छा चल रहा था, लेकिन उसमें ऑल ओवर इंडिया का मिक्स क्राउड था, इवन फॉरेन के भी क्राउड था। लेकिन nagpur का जो प्रॉपर ब्लॉगिंग वाला चैनल, उसके इंस्पिरेशन मुझे मिली और मुझे लगा कि हमारे सिटी का एक अच्छा सा चैनल होना चाहिए जिसमें मैं सिटी के चीज़ें एक्सप्लोर करूँ, साथ ही साथ मैं काफ़ी सारे ट्रैवल करूँ। तो फिर मेरी ट्रैवल जर्नी वहाँ से स्टार्ट हुई, स्टार्टिंग फ्रॉम पुणे। Then उसके बाद मैंने हैदराबाद कवर किया, जहाँ पर मैं रामोजी फिल्म सिटी गया और हैदराबाद के जो भी फूड थे उस सारी चीज़ों को एक्सप्लोर किया, साथ ही मैं चार मीनार भी एक्सप्लोर किया। और उसके बाद जो नेक्स्ट डेस्टिनेशन था मेरा वो था गोवा। और गोवा मैं काफ़ी सालों बाद गया था, एज मेरा सेकंड होम है, एज मैंने अपना स्टडीज़ वहीं से कंप्लीट की थी। तो गोवा के काफ़ी सारे अमेजिंग वीडियोस बनाए जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आए थे और मुझे भी कहीं ना कहीं मोटिवेशन मिल रहा था कि शायद मैं अच्छा एक ट्रैवल ब्लॉगर बन सकता हूँ। Then उसके बाद जो नेक्स्ट डेस्टिनेशन था वो था पौंडीचेरी। पौंडीचेरी भी अच्छे से मैंने एक्सप्लोर किया और मैंने इन फ्यूचर के काफ़ी सारे प्लानिंग बना के रखे थे कि जैसे पौंडीचेरी का ट्रिप ख़त्म होगा उसके बाद नेक्स्ट डेस्टिनेशन मैंने सारी बुकिंग एंड ऑल कर दी, जो था मनाली, जो मैं मई में जाने वाला था because मार्च में मैंने पौंडीचेरी कंप्लीट की थी और पौंडीचेरी के ट्रिप के एक हफ्ते बाद ही लग गया लॉकडाउन, जो हम सबके लिए बहुत हार्ट ब्रेकिंग था। सबको लग रहा था ये जो लॉकडाउन है ये सिर्फ पंद्रह दिन का रहेगा, उसके बाद back to the normal life आ जाएंगे। बट ये जो लॉकडाउन था ये चार महीने का चला एंड सबके लिए ये बुरे सपने से कहीं से कहीं तक कम नहीं था। इवन मेरे लिए भी बहुत बुरा सपना था, एज मैंने मई के लिए प्लानिंग करके रखी थी, मनाली के हसी वादियों में घूमने का प्लान बना रहा था, लेकिन वो तो सारी चीज़ें रही नहीं। उसके बाद मैंने सोचा जब घर पे बैठे हुए हैं तो डेली के व्लॉगिंग स्टार्ट किया जाए और मुझे इस जगह से डेली व्लॉगर का टैग लग गया। एज मैं रोज़ वीडियो बनाने लगा। स्टार्टिंग में सोचा कि घर पे बैठ के क्या कर सकते हैं, फिर मैंने धीरे धीरे एक्सप्लोर किया, जो जो चीज़ें मेरे पास थी उन सारी चीज़ों को मैंने एक्सप्लोर किया। जैसे मेरे पास ट्वेंटी फाइव ईयर्स पुराना कॉमिक का कलेक्शन था, वो भी दिखाया। एंड रोज़ रोज़ मैं कुछ नई नई डिशेस बनाने लगा। एज लॉकडाउन के टाइम पे सब लोग घर पे थे तो मैंने सोचा कि अगर फूड्स बनाऊंगा तो आप लोगों को पसंद आएगी, ईजी ईजी रेसिपीज़ बनाने लगा। तब के टाइम पे मेरा एक नया कैरेक्टर डेवलप हो गया जो थी काया, because काया बहुत ज़्यादा कैमरा फ्रेंडली होने लगी और एक अच्छे व्लॉग के लिए आपको कोई ना कोई कैरेक्टर चाहिए रहता है, तभी तो आप लोगों का मन लगा रहेगा, नहीं तो मेरी एक ये जो बेवकूफ़ वाली शक्ल आप कितने दिन देखना पसंद करेंगे। उसके बाद काया ने आप लोगों को बहुत ज़्यादा एंटरटेन किया, एज उसकी क्यूटनेस सबको पसंद आने लगी और मैं आप लोगों को खाना बनाना सिखाने लगा। फिर मैं आपको वर्कआउट करना सिखाने लगा कि घर पे आप वर्कआउट कैसे कर सकते हैं। और इसी बीच में मैंने दस साल में एक चीज़ कभी सोची नहीं थी, वो भी मैंने कर डाली, वो था मेरा क्लीन शेप, जो फेस बहुत ही बुरा था। एज मुझे अपने चेहरे से ही नफरत होने लगी थी, लेकिन अगर लॉकडाउन नहीं होता तो शायद मैं कभी भी क्लीन शेप नहीं करता। और क्लीन शेप के बाद मुझे ऐसा ट्रॉमा में चला गया, मैं कुछ दिन तक व्लॉग बनाया नहीं। फिर मैंने सोचा कि आप लोग तो मेरी आवाज़ और मेरे से प्यार करते हैं, तो मेरी बियर्ड होने ना होने से क्या फ़र्क पड़ेगा। फिर थोड़ा सा और मोटिवेशन जगाया अपने अंदर, मैं फिर से व्लॉग बनाने लगा। और ये देखते देखते कहाँ से चार महीने गुजर गए पता ही नहीं चला। और इस बीच में मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए जो आप लोगों को बहुत पसंद आने लगे। उस टाइम पे दो सौ या तीन सौ व्यूज़ आते थे और मुझे लगता था यार दो सौ तीन सौ लोग देख रहे हैं मुझे, और मेरे लिए ये बहुत बड़ी बात है। मैं एक नॉर्मल इंसान हूँ और मुझे दो सौ तीन सौ लोग डेली के डेली देख रहे हैं, ये मेरे लिए बहुत अचीवमेंट था। वैसे सुनने में दो सौ तीन सौ लोग बहुत ही कम होते हैं, बट किसी कमरे में दो सौ तीन सौ लोगों को इकट्ठा कर लो तब समझेगा कितने सारे लोग हैं। तो मैं यही सोच लेके कंटिन्यूसली ब्लॉग बनाने लगा और उसके बाद लॉकडाउन खुल गया। मुझे इतना ज़्यादा टेंशन आया अपने स्टोर को देख के, because चूहों ने आके काफ़ी सारे मेरे प्रोटीन डिस्ट्रॉय कर दिए थे। साथ ही में मकड़ी के जालों में मैं एकदम उलझ गया था और मैं सोच रहा था कि मैं अपना रेंट कैसे पे करूँगा। एक इमोशनल वीडियो मुझे लगा कि मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए, because मैं हर चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो उस फेज़ में मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेस हो गया था कि बिज़नेस तो है नहीं और जितना भी जमा पैसा था वो सारा खर्चा हो गया। और लॉकडाउन में मुझे सिखाया कि सेविंग करना कितना इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से मैं अपना स्टोर फिर से नए मोटिवेशन के साथ स्टार्ट किया, बट बिजनेस कुछ था ही नहीं। तब मैंने सोचा कि चलो डे बाय डे एक एक व्लॉग बनाऊं, एटलीस्ट मैं बिजी रखूं अपने आप को, मेंटली स्टेबल हो जाऊंगा इसी चक्कर में। उसके बाद एक नया कैरेक्टर डेवलप हुआ जो था हमारा VINU। और VINU जब से आने लगा तो हमारे चैनल की टीआरपी बढ़ गई। You know, जितने भी लोग आप लोग देखते हैं VINU को, सब लोग बहुत ज़्यादा प्यार दिए।
और तब से लेकर अब तक वीनू और मैंने काफ़ी सारे वीडियोस बनाए और उसी बीच में फिर JJ की एंट्री हुई, विशाल की एंट्री हुई, सब लोग जैसे पुरानी हम लोग की जो एक फैमिली थी वो कंप्लीट हो गई। और देखते देखते ये साल भी ख़त्म हो रहा। और इस बीच में आप लोगों ने देखा हमने nagpur का हर एक कोना कोना एक्सप्लोर किया, जो जो नई डेवलपमेंट हुई वो सारी स्टोरी आप लोगों से कही। साथ ही में हम लोगों ने काफ़ी सारे ब्रांड डील्स भी किए, नए नए रेस्टोरेंट में गए, काफ़ी सारी चीज़ें खाई, काफ़ी सारी चीज़ें आपको एक्सप्लोर कराई। और इसी के बाद जिम भी स्टार्ट हो गया, जिसका वेट मैं आठ नौ महीने से कर रहा था। और जिम स्टार्ट होने के बाद फिर मुझे लगा कि हाँ मेरा बिजनेस भी अभी स्टेबल हो सकता है, लेकिन फिर भी ज़्यादातर लोग जिम में नहीं आ रहे थे। तो मैं सोच रहा था कि चलो कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। तो मैंने सोशल मीडिया में और ज़्यादा टाइम देने लगा, जो कि आप लोगों को बहुत पसंद आने लगा। और देखते ही देखते हमारी फैमिली जहाँ से स्टार्ट हुई थी इस चैनल पे, जब लॉकडाउन हुआ था तब कुछ तीन हज़ार सब्सक्राइबर थे और हमारी फैमिली दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, अभी सात हज़ार सब्सक्राइबर हो गए। कभी-कभी लगता है मैं शायद सपना ही देख रहा हूँ, because आप लोग इतना ज़्यादा प्यार करते हैं मेरी और हमारी जो फैमिली है सबको, because हमारी फैमिली में अभी बहुत सारे नए मेंबर्स जुड़ चुके हैं, जैसे काया है, वीनू है, JJ है। JJ और काया को आप पहले देखते थे, लेकिन वीनू एक नया कैरेक्टर ऐड हुआ और उसके बाद मुझे लगा और एक कैरेक्टर ऐड करना चाहिए। तब आपने देखा कि टिल्लू की भी एंट्री हुई, जो टिल्लू सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने लगा। बट आजकल टिल्लू थोड़ा बिजी हो गया, इसलिए उसको वीडियो में नहीं लाने लगे। और दिन ब दिन सारे फ्रेंड्स लोगों से भी आपको मिला है, जैसे आ, सनी था, दीपेश था, और सबका कैरेक्टर कहीं ना कहीं आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आने लगा। और स्पेशली वीनू का जो कैरेक्टर है वो थोड़ा कॉमिक कैरेक्टर है, इसलिए आप लोगों ने उसे बहुत ज़्यादा प्यार दिया। और इसके साथ साथ ये साल गुजरता रहा, हमारे नए ड्रीम्स कंप्लीट हुए। तो साल जाते जाते हमने एक बॉम्ब फोड़ दिया जिसकी प्लानिंग हम पिछले दो महीने से कर रहे थे, वो था बिगनी शूट। और वो वीडियो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया। हम लोगों ने बहुत ज़्यादा हार्डवर्क किया, because उस वीडियो को शूट करने के लिए JJ वीनू ने बहुत ज़्यादा हार्डवर्क किया। फिर सब मिलके एडिट कर रहे थे, पाँच छः दिन तो सिर्फ एडिटिंग में ही चली गई, क्योंकि साल के एंड में हम एक बॉम्ब फोड़ना चाहते थे और उस लेवल का कंटेंट देना चाहते थे। एज इस बीच में मुझे मेरी मॉम कहीं जाने ही नहीं देती है, सबने बोल के रखा बेटा कहीं जाना नहीं है, तुमको जो करना है nagpur में करो। और nagpur के सारे प्लेसेस एक्सप्लोर कर दिया, अब क्या दिखाऊँ आप लोगों को। तो thank God कि हम लोगों ने कुछ अलग क्रिएट किया जिसको आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया। बस ये साल गुजरे तो अगले साल हम लोग काफ़ी सारी चीज़ें एक्सप्लोर करेंगे। और बिगनी शूट वाला वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ देख लेना, बहुत ज़्यादा हार्डवर्क किया उसमें। और इस साल से मैं बहुत कुछ सीखा, मैं बहुत ज़्यादा क्रिएटिव हो गया हूँ। एज अगर ये लॉकडाउन नहीं होता तो शायद मैं कैमरा से इतना फ्रेंडली नहीं हो पाता हूँ, because इस चैनल में मुझे इतना ज़्यादा प्यार मिलता है, मैं कुछ भी शेयर कर सकता हूँ अपने लाइफ की स्टोरी। तो मुझे लगा एज अ क्रिएटर आपको एक रिवाइंड स्टोरी देनी चाहिए इस साल की, because uh, हर क्रिएटर कभी ना कभी जब साल ख़त्म होता है तो रिवाइंड दिखाता है एंड उनके रिवाइंड में बहुत कुछ होता है दिखाने के लिए, बट हम लोग लॉकडाउन में फंस गए थे इसलिए मैं ज़्यादा कुछ एक्सप्लोर नहीं करा पाया। बट जो कमिंग ईयर है उसमें आपको बहुत सारा ट्रैवल दिखेगा। जब भी सब कुछ फिक्स हो जाएगा मैं ट्रैवल स्टार्ट कर दूंगा और आपको अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलेगा। और इस साल के लिए मैं आप लोगों को तहे दिल से शुक्रिया करना चाहूँगा बिकॉज आप लोगों ने मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया। अगर आप मेरे वीडियोज़ नहीं देखते तो मैं मोटिवेट होता ही नहीं और डे बाय डे वीडियो कैसे बनाता हूँ। 370 या 75 वीडियोस हमने इस चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ, तो अगर आप लोग देखते ही नहीं तो मुझे मोटिवेशन कैसे मिलता। तो थैंक्स अ लॉट आपको बोलना चाहूँगा। और ये रहा छोटा सा रिवाइंड इस साल का। मुझे लगा ये चीज़ आप लोगों को स्टोरी लाइन में बतानी चाहिए बिकॉज बहुत सारे नए मेम्बर्स हमारी फैमिली में दिन ब दिन जुड़ते जा रहे हैं, इसलिए शायद वो पुराने वीडियोज़ उनको बोरिंग लगे, लेकिन उस टाइम पर कुछ करने को था नहीं, घर पर बैठ के क्या ही करता। और एक बड़ा पंगा भी हो गया था यूट्यूब वर्सेस टिकटॉक, और टिकटॉक तो उड़ गया। मैं भी टिकटॉक में वीडियोस बनाता था पहले, लेकिन जब प्रॉब्लम क्रिएट हुआ, आई मीन टू से जब स्टार्ट हुआ, तब मैंने अपना टिकटॉक आईडी भी डिलीट कर दिया। और इस साल के लिए मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट हूँ, तो पहले से आप सबको wish you a happy new year और नया साल आपको बहुत सारी तरक्की दे। जितने भी ड्रीम्स आपने देखे हुए हैं सारे ड्रीम्स इस साल में पूरे होंगे। इवन मेरे भी ड्रीम जो मैंने पिछले साल प्लान करके रखा था शायद इस साल वो पूरे होंगे। और thanks a lot once again कि आपने मुझे बहुत ज़्यादा प्यार किया। एनीवेज वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। Hope you like this video. If you did then please like, share, subscribe my YouTube channel. I will see you in the next one. Peace.